हेलो दोस्तों, new year आ चुका है और ये टाइम आपके सेल्फ इम्प्रूवमेंट के लिए काफ़ी ज़्यादा बेस्ट है। आपका पिछला साल कैसा भी गया हो, बट आपको अब अपने आप से वादा करना चाहिए कि आपका ये नया साल बेस्ट जाएगा। जो भी आपने पिछले साल अचीव नहीं करा वो आप इस साल अचीव करोगे और अपने पेरेंट्स, अपने फ्रेंड्स, अपने रिलेटिव को प्रूफ करके दिखाओगे। ऐसी चीज़ें, ऐसे कमिटमेंट, ऐसे रेजोल्यूशन जो आपको ज़रूर लेने चाहिए इस साल, तो उनके बारे में आज बात करेंगे कि ऐसी कौन सी चीज़ें हैं जो आपको करनी है ताकि आप इस साल को अपना बेस्ट साल बना सको। तो पहली चीज़ है जो आपको करनी है, अपना आपसे कमिटमेंट करना है, जो है क्रिएट अ स्टडी रूटीन। एक स्टडी रूटीन क्रिएट करो, आपको काफ़ी हेल्प करेगा। अगर आप पूरे साल एक रूटीन के अकॉर्डिंग स्टडी करोगे तो आप अच्छे ग्रेड्स भी लेकर आ पाओगे। उसके बाद second thing, try something new in this year. आप कुछ नया ट्राई करो। अब नए से क्या मतलब है कि आप कोई भी नया स्पोर्ट्स, नई हॉबी ट्राई कर सकते हो, या फिर कोई भी आप जो नया सब्जेक्ट जो आप कम पढ़ते हो उसको पढ़ सकते हो ताकि आप कुछ नया सीखें। कोई नई लैंग्वेज सीख सकते हो जो आपकी वीक है, कुछ भी हो सकती है। आप कुछ नया ट्राई करो। अगर आप नया ट्राई करोगे तो आपकी ब्रेन स्किल्स बढ़ेंगी, आपका ब्रेन शार्पन होगा। Third resolution, learn but not just for grades. Grades के लिए मत पढ़ो, आप जस्ट सीखो। आप सिर्फ रट्टा मत मारो। आपको खुद से ये प्रॉमिस करना है कि आपको अब रट्टा नहीं मारना है। सारी चीज़ें नए साल से समझ समझ के पढ़नी है। आप जितना हो सके उसको अच्छे से समझ के उसके एप्लीकेशन, उसके प्रैक्टिकल्स करो। आपको मज़ा आएगा पढ़ने में, चाहे वो कोई सा भी सब्जेक्ट हो, साइंस हो, मैथ्स हो, सोशल साइंस हो, कुछ भी हो, उसको रट्टा मत मारो, समझ के पढ़ो। ये टिप आपको काफ़ी काम में आएगी आपके आने वाले ईयर्स में, तो इसको ज़रूर आप कमिट करो। आप लर्निंग पे फोकस करो, ग्रेड्स पे नहीं। उसके बाद fourth tip, avoid excuses. Excuses को अवॉइड करो। आप जितने भी बहानेबाजी करते हो, आपको वादा करना है खुद से कि अब आप बहानेबाजी नहीं करोगे। अगर आपको जो भी करना है तो उसकी एक टाइमलाइन, इसका एक रूटीन बनाओ, उसके अकॉर्डिंग करो। भले ही कुछ भी हो जाए, लेकिन आपको अपना रूटीन पूरा करना है। अगर थोड़ा बहुत भी कर पाते हो तो आपके लिए वो काफ़ी है, लेकिन प्रोक्रेस्टिनेट नहीं करना है, एक्सक्यूजेस नहीं देने हैं। ये बेस्ट रेजोल्यूशन है। आप इसको करोगे तो आप अच्छे ग्रेड्स के साथ साथ एक अच्छा स्टूडेंट, एक अच्छी पर्सनालिटी बन जाओगे। उसके बाद fifth resolution, eat healthy foods. आपको हेल्दी फूड्स खाने हैं, उससे क्या होगा कि आपकी हेल्थ अच्छी होगी। आप पूरे साल अच्छा खाना खाओगे तो आपकी हेल्थ भी अच्छी हो जाएगी, और उसके साथ साथ अगर आपकी हेल्थ अच्छी होगी तो आपका ब्रेन भी अच्छा फंक्शन करेगा और आपकी अच्छे से स्टडी भी हो पाएगी। तो ये रेजोल्यूशन ज़रूर करना कि आप हेल्दी रहो, क्योंकि वो सबसे इंपॉर्टेंट है, आपकी स्टडी से भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट आपके लिए, ठीक। उसके बाद six resolution, focus on mental health and physical health. कोई भी वर्कआउट करो, आप योगा करो, आप अच्छे लोगों में रहो। ये आपको रेजोल्यूशन बनाना है कि आप पूरे साल या तो वर्कआउट करोगे या तो योगा करोगे।
या फिर अच्छा एक फ्रेंड सर्कल में रहोगे, क्योंकि ये तीनों चीज़ें मेंटल हेल्थ के लिए और फिजिकल हेल्थ के लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छी होती हैं। तो ये तीन काम ज़रूर करना इस साल में, या तो एक्सरसाइज करना, या फिर योगा करना, या फिर आप अच्छे लोगों में रहो ताकि आप उनसे कुछ अच्छा ही सीखें। तो ये थे छः रेजोल्यूशन जो आपको करने चाहिए अगर आप एक स्टूडेंट हो तो। तो again happy new year to all of you. तो अगर आपको टाइम टेबल चाहिए या फिर आपको आपको स्टडी प्लान चाहिए तो आप ये वीडियो देख सकते हो। तो मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए all the best, thanks for the watching and peace.